हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का doormat. इसे बनाने के लिए मैंने देखिए दो कलर की वूल ली है, नाइन नंबर सलाई ली है और देखिए यहाँ पे मैंने दोनों कलर से दस दस फंदे लिए हैं। ये बीस फंदे का मैंने बनाया है। सेम इसी तरीके से आप बीस बीस फंदे डाल के चालीस फंदे का बना सकते हैं, तीस तीस फंदे डाल के साठ फंदे का बना सकते हैं। जितना बड़ा आपको चाहिए उस हिसाब से आपको फंदे लेने हैं। और मैंने वूल को डबल किया हुआ है इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए फंदे बिल्कुल सिंपल डालने हैं आपको। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे मैंने इस कलर से लिए और दस फंदे मैं यहाँ पे पिंक कलर से लूँगी। तो देखिए इस तरह से ऐसे देखिए एक, दो, तीन, इस तरह से हम दोनों कलर से फंदे बीस डाल के आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे बीस फंदे मैंने ले लिए हैं। दस फंदे हमने ब्लैक से लिए हैं, दस फंदे पिंक से लिए हैं। आप जितना मर्जी इसको बड़ा बना सकते हैं, बीस बीस फंदे ले सकते हैं दोनों, तो चालीस फंदे का भी बना सकते हैं। ये मैं बीस फंदे का बता रही हूँ आपको, आप अपने हिसाब से फंदे ले लें। तो देखिए हमने ये अलग अलग फंदे डाले हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और देखिए दस। इस तरह से हमने अलग अलग फंदे डाले। अब इनको ज्वाइंट कैसे करना है ये आप ध्यान से देखिए। इसको हम ऐसे करेंगे, इसको नीचे से ऊपर के साइड ऐसे बुन देंगे तो यहाँ पे ज्वाइंट हो गया। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदे बुने, दो बिना बुने छोड़ दिए। वूल को इधर किया और सलाई को हमने पलट लिया। अब हम इधर से भी उल्टा ही बुनेंगे इस तरह से।
अब देखिए इसको हम ऐसे क्रॉस कराएंगे और इसको ऐसे आगे लाएंगे। यहाँ से दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। ये देखिए इस तरह से हम एक साइड से इसे बुनेंगे, एक साइड से उतारेंगे। उल्टे तरफ से हम इसको बिना बुने इस फंदे को उतार लेंगे, तभी यहाँ पे आपकी चेन आएगी। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और देखिए इसको हम ऐसे करेंगे, यहाँ से ऐसे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए अब छह फंदे बुने, दो बिना बुने छोड़ दिए। सिलाई को हम यहीं से पलट लेंगे। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बना लेंगे इस तरह से। इसको हम पीछे करेंगे, पिंक को आगे लाएंगे। ये देखिए अब देखिए यहाँ से इस फंदे को हम उतारेंगे, वूल को अपनी तरफ करेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। इसको हम ऐसे कर देंगे यहाँ से। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, दो बिना बुने फिर से छोड़ दिए। तो दो दो करके हम छोड़ रहे हैं इनको, यहीं से हम पलट लेंगे इस तरह से। इसको हम ऐसे पीछे कर देंगे। ये देखिए अब देखिए इसी तरीके से हम ये चार फंदे और छोड़ लेते हैं, तो टोटल ये दस फंदे छूट जाएंगे। फिर हम दिखाएंगे आपको। ये देखिए यहाँ तक मैंने ये फंदे छोड़ दिए हैं, तो दो दो करके एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच दूनी दस फंदे छूट गए। आप जितना मर्जी बड़ा बनाएंगे इसको ऐसे ही बनाना है। अब देखिए यहाँ से हम ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, देखिए यहाँ तक हमने छोड़े हैं। अब देखिए हम दो फंदे इसके ब्लैक के बना लेंगे, एक और दो। सिलाई को यहीं से पलट लेंगे ऐसे। इसको हम ऐसे क्रॉस करा देंगे, इसको आगे लाएंगे।
ये देखिए इस तरह से ये हो गया। अब देखिए हम यहाँ से एक फंदा उतारेंगे वूल अपने तरफ, यहाँ से दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस ये बनाए। और देखिए इसको हमने ऐसे किया, यहाँ से देखिए एक और दो। अब दो मुझे आगे से लेने हैं, उससे पहले हम गैपिंग को भरेंगे। तो यहाँ से हम दो फंदे इस रो में से उठा लेंगे और इस फंदे के साथ तीन का एक कर देंगे। फंदा बढ़ेगा नहीं, उतने ही रहेंगे। एक आगे से और लेंगे तो चार हो गए। अब यहीं से हम पलट लेंगे ऐसे, इसको हम ऐसे करेंगे, इसको आगे लाएंगे इस तरह से ये रो कंप्लीट करनी है। ये देखिए, आप देखिए यहाँ पे हमने चार फंदे ले लिए हैं, दो दो करके ये छह और ले लेती हूँ मैं, फिर दिखाती हूँ आगे का। ये देखिए लास्ट तक मैंने ये फंदे ले लिए हैं। तो अब मेरे पास फिर से पूरे बीस फंदे हो गए। अब देखिए हम कलर को अपोजिट करेंगे। ब्लैक वाला कलर पिंक वाली जगह लगाएंगे, पिंक वाला कलर ब्लैक वाली जगह लगाएंगे। तो देखिए इसको हम यहीं से ऐसे कर लेंगे, इतना लूज कर लेंगे, थोड़ा सा लूज रखेंगे इसको। और देखिए यहाँ से हम दो फंदे बुनेंगे, उसके बाद हम इसको ऐसे कर देंगे ताकि यहाँ पे बड़ा धागा ना रहे, उलझे नहीं। और इस वाली वूल को हम ऐसे कर लाएंगे। ये देखिए दो फंदे बुनने के बाद इसको ऐसे कर देना है ताकि ये बैक साइड दिक्कत ना दे। ये देखिए यहाँ पे ये दस फंदे मैंने पिंक वाले ब्लैक से बना लिए। और यहाँ पे देखिए अब हम ये ब्लैक वाले दस फंदे पिंक से बनाएंगे। दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ऐसे यहीं से हम पलट लेंगे। अब देखिए हम यहाँ से इसको हम एक तरफ से उतार लेंगे, नहीं तो यहाँ पे होल थोड़ा बड़ा हो जाएगा। एक तरफ से बुन लेंगे, एक तरफ से उतार लेंगे। अब देखिए जो जैसा है यहाँ पे हम वैसे ही बुन लेंगे। ये देखिए इसको हम ऐसे क्रॉस करा देंगे, ऐसे कर लेंगे आगे। अब यहाँ से देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब देखिए इस तरह से आ गया ये। अब यहाँ से हम फिर से फर्स्ट रो को रिपीट करने जा रहे हैं, जहां से हम दस फंदे ये ब्लैक से पहले बुन लेंगे। ये देखिए तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। दस बनाने के बाद अब हम यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। इस रो में हम आठ फंदे बुन रहे हैं, दो छोड़ रहे हैं, यहीं से हम पलट ले रहे हैं ऐसे। इधर से जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुनेंगे। इसको हम ऐसे क्रॉस करा देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए हम यहाँ से देखिए दो दो फंदे छोड़ते हुए दस फंदे तक छोड़ेंगे, जैसे हमने यहाँ से छोड़े, फिर उसके बाद हम दो दो फंदे इधर को लेते जाएंगे। तो इस तरह से ये कली यहाँ पर पिंक की भी आ जाएगी। उसके बाद हम कलर चेंज कर लेंगे, अपोजिट कर लेंगे। ब्लैक है उसको पिंक, पिंक है उसको ब्लैक। तो इस तरह से इसको बना के कंप्लीट करना है। ये देखिए इस तरह से ये आठ कली में पूरा हो गया। तो चार यहाँ पे ब्लैक की पड़ी हुई हैं, चार पिंक की पड़ी हैं। तो ऐसे ही आप जितना बड़ा बनाएंगे इसी तरीके से आपका ये आ जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने ये ब्लैक से स्टार्ट किया था, तो यहाँ पे ये पिंक पे एंड हुआ है इसका। तो अब देखिए यहाँ पे पूरी कली ये हो गई, यहाँ तक मैंने बना लिया। सभी फंदे हम बंद करेंगे, ब्लैक को ब्लैक से बंद करेंगे और पिंक को पिंक से बंद करेंगे। ऐसे देखिए दो का एक करते हुए हम इनको बंद करेंगे। चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब देखिए यहाँ से अब हम ये ब्लैक को यहीं छोड़ देंगे और पिंक कलर का बुल लगा लेंगे। देखिए यहाँ से इस तरह से हमें बंद करते हुए जाना है, तो हम बंद कर लेते हैं। आप देखिए यहाँ पे मैंने सब बंद कर लिए हैं और देखिए यहाँ पे अब हम इसको सिल देंगे। यहीं से ऐसे पकड़ के पूरा ऐसे यहाँ तक सिलाई कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने इसको सिल दिया।